हेलो फ्रेंड्स मैं पिंकी त्यागी आपका अपने इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूँ आज मैं आपका अपने इस वीडियो में 21 एलोवेरा हैक्स बताऊंगी एलोवेरा एक ऐसा प्लांट है जिसमें बहुत सारे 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 प्लांट है जिसमें मैं आपके साथ अपनी इस वीडियो में स्किन, हेयर और हेल्थ से रिलेटेड एलोवेरा हैक्स आपके साथ शेयर करूँगी. तो सबसे पहले जो मैं हैक्स आपके साथ शेयर करूँगी वो है हमारी स्किन के लिए तो एलोवेरा हमारी स्किन के लिए किस तरीके से beneficial है तो वो स्टार्ट करते हैं तो फस्ट ऐलोवेरा है कि ऐलोवेरा को ऐसे face pack भी use कर सकते हैं तो कैसे कर सकते हैं कि ऐलोवेरा की leaf का एक छोटा सा टोड़ा लें और उसे बीच में से कट करके अपने face पर अच्छे से उसके gel को पूरा लगा लें अब 15 मिनट उसे ऐसी सूखने के लिए छोड़ दें अब 15 मिनट के बाद अपने face को wash कर लें ऐलोवेरा का second है कि हम ऐलोवेरा को as a makeup primer भी use कर सकते हैं मेक अप लगाने से पहले एक बार अपने face पर ऐलोवेरा लगाएं तो इसे makeup long lasting चलता है थर्ड ऐलोवेरा है कि ऐलोवेरा को as a makeup remover भी use किया जा सकता है ऐलोवेरा को जब आप makeup उतार रहे हैं तो उसे अपने face पर उसे massage करें और उसके बाद किसी भी tissue paper से या cotton से wipe कर लें या ऐसा भी कर सकते हैं कि cotton में ऐलोवेरा लगा कर अपने face से पूरा makeup उतार लें ऐलोवेरा का fourth है कि हम ऐलोवेरा को as a cleanser भी use कर सकते हैं ऐलोवेरा जेल से अपने face की 2-3 minute massage करें और उसके बाद फिर cotton से अपने face को wipe कर लें ऐलोवेरा का fifth है कि हम ऐलोवेरा को as a moisturizer भी use कर सकते हैं अगर आपके पास कोई moisturizer नहीं है तो अपना face wash करने के बाद थोड़ा सा ऐलोवेरा जेल लें और उससे अपने face पर moisturizer की तरह apply करें next है कि हम ऐलोवेरा को as a body lotion भी use कर सकते हैं इसके लिए क्या करना है थोड़ा सा ऐलोवेरा जेल लें और उसमें थोड़ा सा almond oil या coconut oil mix करके उससे अच्छे से mix कर लें एक creamy texture बना लें और उसके बाद उसे body lotion के तोर पर use करें next aloe vera hack है बहुत बार each Icing की problem हो जाती तो उस पर भी aloe vera gel को use किया जा सकता है aloe vera gel लगाने से जो इ इचिंग की problem हैं वो दूर होती है next aloe vera hack है कि बहुत बार चोटा मोड़ा cut लग जाय या चोट लग जायक है तो उसमें भी हम aloe vera gel को यूज कर सकते हैं, fresh aloe vera gel को, तो ये बहुत जल्दी घाव को भरने का काम करता है. next aloe vera gel है कि kitchen में काम करते हुए जल जाएं, या crackers कोड़ते हुए जल जाएं, तो भी aloe vera gel को, fresh aloe vera gel को लगाने से, इसकिन पर ठंडक मिलती हैं, और जले का निशान भी नहीं रहता है. next aloe vera hack है कि stretch marks के लिए, बहुत बार pregnancy के time, या कई लोग मोटे होते हैं, वो पतले होने के लिए gym वगएरा करते हैं, तो भी उनकी body पर stretch marks आ जाते हैं, तो उनमें भी aloe vera gel लगाने पर stretch marks काफी हद तक remove हो सकते हैं, तो ये थे कुछ skin से related aloe vera gel के hacks, अब जो मैं hacks आपके जेल करूंगी, वो है हमारे hair से related, तो जो next aloe vera hack है, उसका है कि हम aloe vera gel को as a hair pack भी use कर सकते हैं, उसके लिए क्या करना है, कि हमें थोड़ा सा 2-3 चमच या अपने बालो के according, कितने बाल है आपके इसकी length के according aloe vera gel लें, उसमें 1 चमच olive oil या coconut oil मिलाएं, और उसमें 2-3 मिक्स करके अपने बालो में लगा लें, तो ये aloe vera gel का एक hair pack तयार हो जाता है, next aloe vera hack है कि हम aloe vera को as a hair serum भी use कर सकते हैं, तो उसके लिए क्या करें, एक चमच aloe vera gel लें, उसमें 1 vitamin E का capsule mix करते हैं, और उसमें 1 चमच aloe vera gel में 3-4 चमच पानी mix करके इन 3 अपने बालो में 5 मिनट के लिए fresh aloe vera gel लगाएं, और उसके बाद 5 मिनट के बाद अपने बालो को wash कर दें, तो ये हमारे बालो में as a conditioner भी काम करता है, तो ये थे कुछ hair hack, hair aloe vera hacks, अब जो मैं आपके साथ aloe vera hacks share करूंगी, वो है हमारे health related, next aloe vera hack है कि अगर सुभे की समय, खाली पेड, 2-3 चमच fresh aloe vera gel खाएं, तो उससे blood purify होता है, blood की सारी अशुदियां दूर होती हैं, और उससे blood के अशुदियों से जो skin disease होती हैं, वो भी दूर होती हैं, जैसे कि बहुत लोगों पोड़े फुनसी की problem होती हैं, तो वो बहुत इजली दूर ह हो जाती हैं, और फोड़े फुनसी पर साथ में हम aloe vera को as a ointment भी लगा सकते हैं, नेक्स्ट aloe vera है कि कि किसी के कान में अगर दर्द हो जाएं, तो उसमें भी aloe vera gel की एक से दो ड्रोग डालने पर कान का दर्द दूर होता है, नेक्स्ट aloe vera है कि constipation की problem के लिए, इसमे सुबह के समय खाली पेट, दो से तीन चमच aloe vera gel खाने से धीरे धीरे constipation की problem दूर हो जाती है, नेक्स्ट aloe vera है कि joint pain के लिए, जिन लोगों को joint pain की problem होती है, वो भी aloe vera gel को या तो खा सकते हैं, या aloe vera को juice के दोर पर use कर सकते हैं, तो उससे joint pain में बहुत अराम मिलता ह नेक्स aloe vera है कि mouth freshener के लिए, जिन लोगों के सांस में बदबो आती है, मूँ से दुरगन दाती है, वो लोग भी सुबह के समय एक से दो चमच अगर aloe vera gel खाते हैं, तो उनकी मूँ की दुरगन दूर होती है नेक्स aloe vera है कि कुछ लोगों के दांतों से, मसूरों से खून निकलने की problem होती है, तो वो अगर fresh aloe vera gel से अपने दांतों की, गम्स की मसाज करें, तो वो खून निकलना बंद हो जाता है नेक्स aloe vera है कि ये diabetes के patient के लिए भी काफी अच्छा होता है, क्योंकि इसका treat थोड़ा casella होता है, तो ये diabetes के patient के लिए अच्छा होता है, अगर वो भी सुबह के समय 2-3 चमच fresh aloe vera gel खाते हैं, तो उससे sugar level control में रहता है नेक्स aloe vera है कि air freshener के लिए, aloe vera का plant air को हमारी वायू को शुद्ध करता है, हमें ताजी हवा देता है, तो इस तरीके से ये थे 21 aloe vera hex, जो हमारे skin के लिए, hair के लिए और health के लिए थे तो इस तरीके से aloe vera एक बहुती ज़्यादा beneficial plant है हमारे लिए, हमारी पूरी health के लिए, तो अगर आपके पास aloe vera का plant है तो बहुत अच्छा है, अगर आपके पास नहीं है तो एक plant aloe vera का ज़रूर लगाएं, और इससे होने वाले फाइदों का लाब उठाएं, आपको यह aloe vera hacks कैसे लगे, मुझे comment करके बताएं, और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो, तो इसे like करें, और इसे अपने family और friends में share करें, और अगर आप मेरे चैनल पर नए आयो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने पर एक घंटी का निशान आए डेकिल